कि यह और कुछ नहीं है सिर्फ और सिर्फ मकोडे की कराम आता है जो यह आज कल काड़े वाड़े हैं ना गया था उधर मिट्टी को बचाने के लिए सांड वो नहीं करेंगे उधर गया थो जो टीन का गेट सामने उधर दिख रहा हुगा आपको थोड़ा सो हां वो दिख रह तो मैंने सुचा उधर से चड़ी मिल जाए कि कोई गेट खोल रहा था तो वहां पर मकोडे ने कटा देखो इतना खतर ना क्यार मैं प्रहसान हो गया चुटा तो चुटा तो चुटा ते नहीं छोड़े लास्ट में ऐसे पकड़के ऐसे उतारना बढ़ा उसको हाथ से चुटा गया मेरे को पता ही नहीं था तो भाई बच्चों को सब बचके रहना अब तो यह वर साथ किम टाइम में तो बहुत खतर ना को जाएंगा श्याम का समय हो गया है और वह जो सुबह जामून लेके गया था ना मैं वह मतला अपने जीजी हैं कोई दी तो उनका प्लो अच्चे हैं वह भार देख लेओ अकेला लांग रहा हो ना मैंना बोल लेता मता ना कई ही देखो अकेले लगे हुए हैं और यह सब उठाके डालना है जी जी अकेले लग रहे हैं वह रहे हैं अब कि अब अब कि अब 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 रही है यह घुलाब यहां पर चॉंडा बड़ी है सब्जी दो दिखाओ इती वड़ी भड़ी लगें वह बटन वड़ा एंगे लगें ना चोटन चीए चॉंड एक हो भी इतने दूर में बहुत हदी राम से बड़ी आ सब्जी हो जाए क बड़ी और लगें हैं हां सही है और के गणे बड़ी जगह आराम देखो यह अपने जीजी को प्लोट है और यह पेड़ अपने छांगें यह थोड़े दिन में इसको काट के यार वो कर लेंगे सर्दियों में रोटी-रोटी बढ़ाने की काम आएगी यह देखो यह गड़ी के मतलब वैसे यहां रहते नहीं जीजी रहते तो उदर हैं उदर बहुत सारे पेड़ पोद्य वगएरा लगा रखें यह हमारी जीजी की तरफ से सब को राम राम और यह तो किराय दे रखे थे तो उन्होंने मतलब ऐसे हालात कर दी थी वो छोड़ के चले गई अभी तो क इसमें बताया जी जीने किसी को बाजरा वगेरा बोलेंगे वो पसू रखते हैं तो काट काट के गायों को डाल देंगे और के दोनों काम अपने प्लोट की वो सफाई होती रहेगी उनको भाई गास पूस डालेंगे तो काम आएगा और यह भी छांगने बड़ा हूं मैं ए पर यारी करने फुल यह Kया है यह मतीरा खाले में तक्रा दाल लेंगे और यह बच्ची अपने पास पूरी खाद यह डाल देते हैं इसमें और यह डालने को के बाद में जब लगाएंगे तो और खाद डालनी पड़ेगी लानी पड़ेगी और अभी इतनी है कई दर जाए इतनी फिर जोशारी साइट पर मेरे पास कमेंट भी आ रहे थे बिलो सर्माजी आप खाद वगरा ने डालते तो खाद तो हर उसमें कमले में डालते हैं तो यह देखो जी खाद डाल दी है अपने पास अभी इतनी ही बची थी और लाएंगे लाकेस में डालेंगे अच्छे से खाद डालेंगे तो जो भी पेड़े पो दिल लगाएंगे इसमें सबजी वगरा लगाएंगे और इकल भी कमेंट डा रहे थे कि सर्माजी यह है क्या तो य तो लो जी सबसे पहले पूरी यूटूब फैमली को मेरी तरफ से प्यारा सक गुड मॉर्निंग और आज ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगे गुड मॉर्निंग के बाद में क्योंकि सब को गुशा मेरी उपर आ रहा है चलो मैं पूरी की पूरी माल लूँगा सो की सो नहीं सो में से 101% माल लूँगा कि सब में मेरी गलती है लेकिन यार सबसे पहला कमेंट तो एक चीज मां बताओं कि मेरे पास मान लो कितने सारे कल कमेंट आएं कि सर्माजी आपकी गलती है चलो मैं मेरी गलती स्विगार गलोगा मुझे कोई दिकत नहीं लेकिन मैं सर्फ एक चीज पूछना चाहता हूँ लाज्ट टाइम जब मेरे साथ ऐसा हुआ था किस मामले में आपको पता है वो जब गाने वाने की बात चली थी मुझे सामने वाले से मिलने के लिए नहीं जाने दिया गया कि करना ही नहीं यह काम मैं नहीं गया और फिर मेरे पास मैं गारंटी करता हूँ आज भी मिल जाएंगे वाई टी बे अपने सब कमेंट सो में से 70% ऐसे कमेंट आये थे कि सर्मा जी यह तो देखो रिन्नों की गलत बात है आपको भी कुछ फैंस ले लेने चाहिए फिर हमने उस बात को किसी तरीके से समझा हो जा कि जो भी था चलो कर दिये के लिए अब मैं सब से चाहिए वो मेरी मतलब बैने हैं माताएं हैं या अंती हैं या छोटी बेटी के समान भी हैं बहुत सारे बच्चे भी मेरे वीडियो देखते हैं मैं सब से एक चीज कहूंगा यार कोई भी आदमी हो मतलब लेडिस जेंड्स लेडिस की बात हो भी कोई भी हो ऐसा कोई है या जोब करता है या फिर फेश्बुक भी चलाते हैं ज्यादा तर लो या इंस्टा भी चलाते हैं और जो जो है टिक टोक फलाना डिम का जो जो था सब चलाते थे या उन सब के अंदर किसी की फ्रेंड रिक्वेस्ट आ रही है तो उसको एक्षेप्ट कर लेते हैं पूछता है मेरे पास ये कमेंट है कि बाइचान सोचो सर्मा जी अगर आपकी जगह रेन वोती तो क्या होता तो यार सबसे पहले मेरी इस बात को जबाब दो कि कि हर चीज़ पूछते हैं यार ओनली फेश्बुक पे या इंस्टा पे किसी की आई है रिक्वेस्ट उसको अपन ने कर लिया क्या गलत कर दिया उसमें और शेम वही कंडिशन ही यहां पे हुई है कि भाई इंस्टाग्राम पे मैं भी था वो भी थी यूटूब पे वो भी काम करती हैं मैं भी करता हूँ बहुत टाइम पहले जब इन दोनों का जगड़ा हुआ था और सबसे पहले मतलब जगड़ा हुआ था उस टाइम पे मैंने सोरी बोला था कि यार वो ज़्यादा दुखी थी सिदी सी बात तो देखो उस टाइम पे उनक्या जो दिमाग की जो हाला थी ना वो हर इनसान को समझना चाहिए चलो उस चीज को भी छोड़ो जैसे भी हालात में थे यार नहीं थे अपने को उस चीज से कोई मेटर नहीं रखता सेकिन नमबर मैं तो उनको जानूँगा किसलिए मेरी तो ने कोई दोस्ती ने कुछ और था तोस्ती थी रेनू की और निदी की दोनों की यही मेरे को वहां मिलाने के लिए फंस टाइम लेकि गए थे हम वहां पर मिले थे आप सबो half पता है वहां बेटके हमने जली बी वगरा भी खाई थी और गूमे भी थे वहां पर एक फोर्ट था हिसार में वेट लोस चैलेंज करती थी मुझे भी इतना क्या पता था मैंने सोचा अपन वेट लोस चैलेंज करेंगे इसमें तो इसमें क्या होगा वह दोनों राजी हो जाएंगी यार एक प्रेंड़ थी ने की दोनों का रिस्ता था और मैं भी उनमें सामील था वाई इसके साथ गया या रहनों में जिल्ए गई थी अब यार मैंने तो यही सवचा था कि चलो दोस्ति है ऐसे किसी को छोड़ा भी नहीं करते हैं चलो इन दोनों की सहली सहली की हो गई कल को भाई चांस को कोई प्रोब्लम हो कहीं बजार में मान लो भाई चांस हम कहीं गई हो है वो दर से आ कि दुबारा से दोस्ती हो जाएगी लड़कियां चाहिए कोई मेरी बैन हो चाहिए कोई वो एक बार लड़ लेती हैं फिर एक जगह एकटी हो जाती है दोरानी जी ठानी है दोस्तने सब ऐसे चलता है अब इसमें मेरे को आप लोग ज्यादा गलत थेरा होगे तो मुझे को मानने को तियार हूँ अब रही बात सेकिंड नमबर कल इतने सारे कमेंट आ रहे थे यार हम एक सोचल मीडिया प्लेट फोरम पर काम कर रहे हैं यूटूब पर आप देख रहे हो और आपको यह भी बता है कि मेरे वीडियो में बनता हूं सिर्फ वीडियो बनता हूं चैनल की वही डिल करती है आगे से मेरे को सिर्फ इतनी बूश्ति है उससे यह मिल रहा है इतने पैसे दे रहा करूं कर लो वहाँ पर के यार टोटल लड़कियां वैठी है लड़के भी हैं मैं किसी को नहीं जानता बहुत बार फिर जैसे मेरे पास को लागता है हाँ सर मैं मैं मेरी फेमिली की तरब से नहीं कह रहा हूं कि मेरे साथ ऐसा और आज इसलिए कह रहा हूं नहीं मेरा यही कहना है और सबसे कहना है कि यार थोड़ी बहुत देखो आदिमियों की भी कुछ होती है वह बाहर जाते हैं आदिमियों में बेटते हैं सब जगह मतलब समाज में हर जगह वेट ना उनका होता है उनको फोड़ा सा वह होता है अब इस बात का बिना बात में घर बाइब हैं और इसमें कोई ज्यादा है नहीं मैं को कहा देती चलो ठीक है यार मुझे पसंद नहीं है आज आपका हो गया निक्स टाइम अगर कभी हुआ तो शिर्दी इसी बात है, मेरी बरदास से बाहर का काम है बात कहा था, क्लियर थी, कोई बात ही नहीं थी मैं यार इतना पखगलत हो ही हूँ कि मैं मेरी पतनी को दुखी करके, उसको नाराज करके दिसे मिलने जाऊंगा, या वो करूंगा, और बात करूंगा लेकिन ये बात तो हो चुकी थी, सोसल मीडिया पे भी आ चुकी थी फिर वेस्ति करने में क्या फाइदा है, आप बताओ, सही है की गलत है तो अभी देख लो, और कुछ भी मेटर नहीं है जबरदस्ती मतलब उसको आग जली होई थी, उसमें गीड़ा लने हो, अलाकर हम जबरदस्ती सोसल मेडिया पे आकिर सी बात है यार इधर से ये बोलेगी, तो वो भी बोलेगी हैं दोनों औरतें, एक मेरी पतनी है तो, एक भाई उसकी सहली है अब दोनों आपस में बढ़ास निकालेगी, मुझे पता क्या था यार, ऐसा कुछ होगा बाकी और बहुत सारी चीज़ें, जो मैं आपसे एकदम किलियर करूँगा, और मैं माफी चाहता हूँ और कोई इतना वो नहीं है कि भाई, प्रेशानी वाली बात है, अभी वीडियो ज़्यादा बढ़ा हो जाएगा इसलिए मैं सबसे माफी चाहूँगा, और यही कहूँगा कि कल मिलते हैं नई व्लोग के साथ में, तब तक सब अपना ध्यान रखना और इसी बात के वे जो टोफिक हैं, वो मैं आपको और किलियर करता हूँ, पूरी चीज़ें, आप पूरा मेरे जितना जहां तक मतलब एक दो वीडियो तीन वीडियो तक आते हैं, वो पूरे सुन कि उसके बाद मेरे को जवाब देना, आपको दोगे वही में करने को तयार आपकी बात है